हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में ब्लूतुट डिबाइस काम नहीं करने हैं तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुलें चलिए स्फूरू करते हैं सब्सक्राइब ब्लूतुव नोन है या नहीं है यदि औफो तो शक्री यहाँ पर आपको स्टार्ट किलिक करने इसके बाथ यहाँ हो जाईगा और किरें नाय किलिक करते हैं इसतरह से विंडू ओपन ओ हो जाएगा आपको क्याए यदि आपको केस में यहां पर सब्सक्न सेलेटि नहीं होगा तो यहां आपको यहां पर दिख जाएका दर टूरबल तूस्य ने isso को पर आपको किलिक करते हैं इस तरह से windows open हो जाएगा अब आपको यहां पर दिख जाएगा अधर के निच्छे यहां पर bluetooth लिखा हुआ इसके आगे आप देखेंगे तो यहां पर रन लिखा ओगा तो जो भी service इनेबल नहीं होगा तो सर्विस का नाम आएगा उसको आपको इनेबल कर लेना है यान तो आपको क्या कने यहाँ पर next पर क्लिक करकर यहां से इनेबल हो जाएगा और इसके बाद आपको क्या कने इस window को यहां से क्लोज कर देना है वो जो भी प्रॉलम होगा आटमेटिक उस प्रॉलम को फिक्स कर देगा उसके बाद आपको क्या करना है इस विंडो को यहां से क्लोज कर देना है आपको क्या करना है यहां पर आपको दिख जाएगा डिवास मैनेजर इसके ओपर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करते हैं इस तरह से device manager open हो जाएगा आपको यहां पर चेक कर लेने आपके case में ब्लूटूथ connected होगा उस device के अंदर अभिलेबल होगा तो यहां पर आपको दिख जाएगा आप देख रहें यहां पर मेरे case में connected नहीं है इसलिए यहां पर ब्लूटूथ का अइकन नहीं आ रहा है यदि आपके case में होगा तो यहां पर ब्लूटूथ का आइकन आ जाएगा तो आपको क्या करने के बाद आपको क्या करने के बाद इस इसके उपकर किलिक करके आप अपडेश राइबर भी कर सकते हैं उसके बाद इस window को यहां से क्लोज कर दिजिएगा लोज करने के बाद आपको क्या करना है सिस्टम को रिए स्टार्ट करने के बाद आप चेक कर लिजएगा आपका प्रॉल्म सल्व हो जाएगा स्टार्ट ह होने के बाद फिर भी आपका problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना यहां पर स्टार्ट पर रैट किलिक करने हैं इसके बाद यहां पर क्लिक कर देना है क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा अब आपको यहां पर दिखे जाएगा इसके ओपर आपको क्लिक करने है क्लिक करने के बाद यहां प्रॉब्लम को यहां से क्लोज कर दिने अब आपको क्या करने के न है तो आपको क्या करना है यहाँ पर क्लिक करके आपको category select करने के बाद आपको case में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा अब आपको क्या करना है यहाँ पर दिख जाएगा network and internet इसके उपर आपको क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर यह option आज जाएगा यहाँ पर आपको network and sharing center के उपर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करते है इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको यहाँ पे left side में दिख जाएगा change advance sharing setting इसके ओपर आपको click कर देना है click करती है इस तरह से window open हो जाएगा अब आप यहाँ से check कर लिजेगा आपके case में यहाँ पे turn off network discovery on है या नहीं है यदि turn off होगा तो आपको क्या करना है यहाँ पे click करके on कर लेना है यदि आप guest mode में off रखना चाहते तो यहाँ से आप off रख सकते या नहीं तो आपको क्या करना है यहाँ पे private दिख रहा है इस case में यहाँ से आप जरूर on कर लिजेगा यहां से on होना चाहिए इसके बाद आपको क्या करने इसको भी आप on कर लिजेगा उसके बाद यहां पर आपको save पे क्लिक करके आपको check कर लेने आपके case में यह problem solve हो जाएगा और please guys channel को subscribe करे like करे share करे thank you